आखे नमस्कार दूस्तो आप से भी का एक वर्फ स्वागत है एक नई विकेंसी एक नई भरती एक नई जानकारी के साथ तो दूस्तो आज हम बात करने वाले हैं रेलवे ने कि 1104 पडू पर अप्रिंटरीब की भरती निकालेगहां दोस्तों बिलकुम आपने सई चुना है अवे तक की सबसे बड़ी भरती निकालिए रेलवे अपरेंटरीशिप में ग्यारा सो चार पतों पर भरती निकाल ये तो चलिए कौन-कौन से जोन में भरती होने वाली है कौन-कौन से परद रहने वाले हैं क्वालिक किया रहने वाली है सेलरी कितने मिलने वाली है हम आवे दन किस प्रकार से कर सकते हैं आनलाइन कर सकते हैं आफलाइन कर सकते हैं आव यहां पर हमारे सामने अभी तक आपने हमारे वेपसाइट को फॉल नहीं किया तुसे जल्दी से फॉलो कर लिजे एंड रेलवे में आप इंटेशिप के 1104 पर निकली भरती बार्विपास को मुकास तुसे जानते इसकी डिटेल पुर्वत्तर रेल्वे के रेल्वे भरती प्रकोष्ट और रार्सी गोरफूर के जोन के अंतरगत आने वाले भीविन को वरकुषाप या यूनिट में प्रेंटी से के भरती के लिए नौट अजारी किया है इस वर्दी के तहत बरकुसाब में फ बाइज वाज डाट जी वी डाट इन पर जाकर आविदन कर सकता है इसकीम कोन से भारती का इसकीम कोन से नेशनल अपेंटरिश्ट ट्रेनिंग स्कीम आविदन इसकी सूरू हो चुके हैं वारा जून थाज़ार चोविस से एंड अंतिम्तिति थिया ग्यारा जुलाई दोश चोविस आविदन सूल के जो है वो सभी उम्मिद्बारों के लिए 100 रुपे रहा जाएगा चाहिए वो एस्टी हो सभी उम्मिद्बारों के लिए 1100 रुपे 100 रुपे का यहां पर आपको बुक्तान करना पड़ेगा अनुसूचित जाती जन जाती दिव्यांग यह सबक पर में 325 भंटा अनुसू दॉमिधन में 95 यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा आयू सीमा की बात करें तो दोस्तों आपकी आयू बारा जुन तो है चोबीस तक 15 वर्से कम और 24 वर्से से अधिक नहीं होनी चाहिए सबस्क्राइब तो बार भी पास होना चाहिए निया मनुसार परसेंट अंको के साथ यां संबड़ी ट्रेड में आईटी आई यह नहीं है तो आप बार भी पास से भी अपलाई कर सकते डाकुमेंट की बात करें तो जो डाकुम्ट आपको लगते हैं सेल्री कि उम्मीद्वार तो बोई सेल्री आपको यहां पर दी जाएगी सेल्री सेलेक्शन प्रोसेस की बात करता है अपरेंटिस अधिनियम उनने सेक्सेट के तहत प्रसिक्शन प्राप्ति करने योग्यों उम्मीद्वारों का चैन मेरी इच्छे सुची के अधार पर किया जाएगा जो मेंट्रिक अधिक ब्रॉस्चन प्रावड़ेंट्स प्लाया जाएगा उन्न्नाय प्रम वैल जाना है वह च्छी करना है ओम पेंच पर आरो यर को अच्छ न ऑई हर करना है ढम को जमा करति देना एंड इसका प्रिंट आउट निकालकर रख लेना आपसल नोटिफिकसन के लिए होगा कुलिक कर देना इंड यहां पर आपको जो आपसल नोटिफिकसन निकल जाएगा टोटल 114 पर दोगा कौन-कौन से बर्ग के लिए एस्टी ऐसी ओविसी जर्णार एड़ा के लिए कौन कित्ते पाद है टोटल सभी देखने को यहाँ पर जिसमें आप आवेधन करना चाहते हैं उसमें आवेधन कर सकते हैं अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को एंड वेबसाइट को फॉलो नहीं क